उदारन चार, किसी चारों प्रतिरोध से प्रति सेकेंड सौ जूल उश्मा उत्पन हो रही है, प्रतिरोधक के सीरों पर विभवांतर ग्याद कीजिए, हल, प्रश्ट में हमें विभवांतर का मान ग्याद करने के लिए कहा गया है, और हम जानते हैं कि विभवांतर वी बराबर होता है आई आर, जहां आई विद्युद्धारा है और आर प्रतिरोध है, तो विभवांतर ग्याद करना है, जिसके लिए हमें विद्युद्धारा के मान ग्याद करना है, तो वी बराबर आई आर से हमें आर का मान भी चाहिए, और आई का मान भी, प्रेश्ट में हम देखते हैं कि हमें R का मान दिया गया है 4 ओम और उश्मा H बराबर हमें दिया गया है 100 जूल तो पहले हम H और R की सहाइता से I का मान ग्याद कर लेते हैं और उससे हम विब्भानतर ग्याद कर पाएंगे तो हम जानते हैं कि जूल के तापन के नियम के अनुसार H बराबर होता है I स्क्वेर R T जा I जो है वो विद्युद्धारा है R प्रतिरोध है और T समय है चलिए हम मान रख लेते हैं H का मान हमारे पास 100 जूल दिया हुआ है I का मान हमें ग्याद करना है प्रतिरोध हमारे पास है 4 और प्रति सेकेंड कहा गया है इसलिए T का मान एक हुआ अब यहां से I का मान ग्याद करने के लिए हम इसे लिख सकते हैं I स्क्वेर बराबर मान रख लीजिए 100 बटे 4 तो I स्क्वेर का मान हो गया 25 और इस प्रकार I जो है वो हमें मिलेगा 5 एंपियर चलिए आगे हल करते हैं तो जैसा कि ओम के नियम के अनुसार हम जानते हैं के नियमा अनुसार V बराबर I R जहां अब हमारे पास I का मान है 5 और प्रतिरोद दिया गया है 4 ओम याने कि विभवानतर हमें मिला 20 वोल्ट का इस प्रकार प्रश्न हल हुआ Note बल्ब में तंतू टंगस्टन धातू की लंबी एवं पतली तार का बना होता है बल्ब के अंदर यह तंतू ऐसा आभासित होता है कि यह बहुत छोटा है केवल कुछ इंच लंबाई का परन्तू वास्तों में इसकी लंबाई कई फीट होती है जिसे तंग कुंडली में बनाया जाता है होती है